हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Kanwaria classes by Rajesh में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हो कि मैं मनोविज्ञान और उन उससे जुड़े मनोवैज्ञानिकों के सिद्धांत, उन्होंने जो सिद्धांतों को प्रतिपादित किया है और संप्रदाय दिए हैं, उन सबको एक ट्रिक के माध्यम से आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। यानी एक मनोवैज्ञानिक ने जितना कुछ संप्रदाय सिद्धांत जो दिया है उन सबको एक ट्रिक के माध्यम से मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। आपको करना सिर्फ इतना ही, आपको एग्जाम में बहुत अधिक फ़ायदा देंगे। आपको करना सिर्फ इतना होगा कि जो भी ये मैं लगभग तीस मनोवैज्ञानिक को मैंने ले लिया, ले लूँगा मैं जब तब तक, तो तीस मनोवैज्ञानिक तक आपको उनमें से कम से कम अगर पंद्रह याद कर लेते हो, यानी एक पंद्रह लाइनें ही है, उन लाइनों के रूप में पंद्रह लाइनें अगर आप याद कर लेते हो या पंद्रह शब्दांश आप याद कर लेते हो, तो वहाँ पे आप बड़ी ही आसानी से पूरे में से पूरे कर दोगे। क्योंकि इनमें से अगर नहीं भी आया तो आपके पास पंद्रह ऑप्शन होंगे, यानी पंद्रह मनोवैज्ञानिक तो आपके पास पहले से होंगे। तो पंद्रह मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक से तीन मनोवैज्ञानिक तो उसमें आ ही जाएंगे ऑप्शंस में, बचेगा एक, तो एक से आप, आप अंदाजा अंदाजा क्या लगा लो, तीन को हटा दोगे और जो बच गया वो आंसर हो जाएगा, ठीक है। और अगर दस कर लिए तो फिर भी आपके पंद्रह में तो आपके पूरे पूरे चांसेस रहेंगे, और अगर दस भी याद कर लेते हो आप तो फिर ये वाला जो तीन तीन तो उसमें से आ ही जाएंगे और एक आपको लगाना होगा, तो आसानी से कर पाओगे आप। तो आज हम ले रहे हैं आशु बेल को, और जो अन्य है उनको मैं आगे बता दूंगा। तो आशु बेल <coughs> के बारे में हम जानते हैं, इन्होंने दिया था अग्रिम संगठन प्रतिमान के प्रतिपादक थे। ये कौन से प्रतिमान के? अग्रिम संगठन प्रतिमान के प्रति, प्रतिपादक थे। अब दोस्तों जैसा कि आप जानते हो, इसको हम याद कैसे करेंगे? अग्रिम, अग्रिम में पहला अक्षर क्या है? ए है। तो ए के बाद क्या आता है दोस्तों? ए के बाद क्या आता है? आ, आ आता है ना, ए आ। तो जब आ आता है तो आ से हम क्या बना लेंगे? आसुबेल। और जहाँ भी आप अग्रिम देखो तो अग्रिम में क्या है? ए है। तो ए के बाद क्या आता है? आ आता है। आ से क्या बनेगा? आसुबेल। तो आसुबेल अपना इसका प्रतिपादक हो जाएगा। तो अग्रिम संगठन का प्रतिपान प्रतिमान के प्रतिपादक कौन थे? आसुबेल थे। आगे हम जानते हैं वो हार्प, ये भी एक अच्छे माने जाते हैं, भाषाई सापेक्षता प्रकल्पना के प्रतिपादक है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये आ जाता है और हम इस पे ध्यान भी नहीं देते हैं। भाषाई सापेक्षता परिकल्पना के प्रतिपादक है ये। तो इसको कैसे याद करेंगे हम? वाह, वह क्या भाषा है, वह क्या भाषा है। तो इससे बड़ी ही आसानी से एक आपको छोटे से शब्दांश में आपको याद हो गया, वाह क्या भाषा है। तो इसकी भाषा बहुत अच्छी थी, तो किसी ने कहा वाह यार क्या भाषा है तेरी, तो इससे बड़ी आसानी से आपको याद हो जाएगा। तो वहाँ से तो हो गया वहार्प।
और ये जो भाषा है, भाषा से क्या होगा? भाषाई सापेक्षता प्रकल्पना। कौन सी प्रकल्पना? भाषाई सापेक्षता परिकल्पना। और किससे हुई है? ये हो गई भाषा से। ओके, तो वहाँ से बाहर हो गया, और भाषा से क्या हो गया? भाषा से भाषाई सापेक्षता परिकल्पना हो गई। अब बात करते हैं जॉन बी वॉटसन की। अब वॉटसन ने कौन कौन से सिद्धांत दिए थे, कौन सा सिद्धांत दिया था? तो वॉटसन ने ओनली इनके बारे में यही अधिक पूछा जाता है कि मनोविज्ञान के व्यवहारवादी जो संप्रदाय है, जो इस समय सबसे ज़्यादा चल रहा है, मन के विज्ञान, आत्मा के विज्ञान और अन्य जो एक विज्ञान, चेतना के विज्ञान के बाद में जो मनोविज्ञान चल रहा है वो है व्यवहारवाद का मनोविज्ञान। तो इस वर्तमान में व्यवहारवाद के मनोविज्ञान चल रहा है और उसके जनक जो है वो थे, मनोविज्ञान के जनक थे जे बी वॉटसन। तो जे बी वॉटसन को हम कैसे याद करेंगे दोस्तों? अभी मनोविज्ञान के व्यवहारवादी संप्रदाय के ये जनक थे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप भी जानते हो, लेकिन कंफ्यूज हो जाते हो कि अन्य को लगा देते हो, तो इसको याद कैसे करेंगे? जे बी वाटसन का नाम क्या है दोस्तों? जे बी वाटसन। तो क्या आपने कभी गौर किया कि इसका नाम, जो नाम में जो बी है उसका मतलब क्या होता है? उसका मतलब जो भी होता हो, लेकिन हमें ये रखना है कि उसका मतलब होगा बिहेवियर। क्या होगा? बिहेवियर। इस बी वाले जो नाम है, जे बी में जो बी वाला नाम है उसका मतलब क्या होगा? बिहेवियर होगा हमारी ओर से, तो बाकी मतलब चाहे कुछ भी होता हो। और बिहेवियर का मतलब क्या होता है? बिहेवियर का मतलब होता है व्यवहार। तो व्यवहारवाद के जनक कौन थे? व्यवहारवाद के जनक कौन थे? जे बी वॉटसन। क्योंकि इनके नाम में क्या था? जे बी, बी से बिहेवियर, और बिहेवियर का मतलब होता है व्यवहार, और व्यवहारवाद के जनक इससे कौन हो गए? जे बी वॉटसन। अब हम बात करते हैं क्लार्क की। क्लार्क भी एक माने हुए मनोवैज्ञानिक है। तो क्लार्क को कैसे याद करेंगे हम? व्यवहार या अधिगम सिद्धांत के प्रतिपादक है। ये कौन से सिद्धांत के प्रतिपादक है? व्यवहार या अधिगम सिद्धांत के प्रतिपादक है। तो इसको याद करेंगे हम। हाँ, एक अभी अभी आया कि व्यवहार सिद्धांत के व्यवहार मनो व्यवहारवादी मनोविज्ञान है, उसके प्रतिपादक कौन है? तो वो थे क्लार्क, ये वॉटसन। अब लेकिन इसके साथ मैंने जानबूझ के ये व्यवहार जो व्यवहार वाला दूसरा आ गया, व्यवहार या अधिगम सिद्धांत के प्रतिपादक, तो इसको साथ में लिया ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि इन दोनों में अंतर क्या है। देखो इधर भी व्यवहार है और इधर भी व्यवहार है, लेकिन इधर तो ये तो संप्रदाय है दोस्तों, ये तो पूरा का पूरा जो हम पढ़ रहे हैं उसी के बारे में संप्रदाय है, व्यवहारवादी संप्रदाय। और इधर जो है वो एक सिद्धांत है, व्यवहार या अधिगम सिद्धांत के प्रतिपादक। तो ये सिद्धांत है और ये प्रति ये संप्रदाय है। तो संप्रदाय जो है, जो हम पढ़ रहे हैं, जिसके बारे में अध्ययन कर रहे हैं, उसका तो किया था वॉटसन ने, और जो सिद्धांत है, व्यवहार का सिद्धांत है, उसका प्रतिपादक कौन है? क्लार्क है। तो ये कंफ्यूजन वाले होते हैं, तो इसको आप कैसे याद करोगे?
क्लार्क वे अधिक करता है, क्लार्क वे अधिक करता है, क्लार्क क्या करता है? अधिक वे करता है। वे का मतलब होता है खर्चा, तो क्लार्क क्या करता है? अधिक खर्चा करता है, यानी क्लार्क वे अधिक करता है। तो क्लार्क से हो जाएगा अपना क्लार्क और वे से हो जाएगा व्यवहारवाद या अधिगम के सिद्धांत के प्रतिपादक। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको इतना करना है, जितने भी मनोवैज्ञानिक हैं उनके सिद्धांतों जितने मैंने पढ़ा दिए उनमें से आप केवल 10 या 10 का कर लोगे तो आपके 90% चांस हो जाएंगे। और अगर 15 याद कर लेते हो, 15 लाइनें तो यार छोटी छोटी, बिल्कुल छोटी छोटी लाइनें, अगर 15 लाइनें याद कर लेते हो 100% आपके जित-, जितने क्वेश्चन आएंगे आपके छूटने के चांसेस बिल्कुल भी नहीं रहेंगे उसमें से। तो एक और देख लेते हैं हम, अल्बर्ट बांडुरा को देख लेते हैं। तो अल्बर्ट बांडुरा जैसे कि आप जानते हो, ज़्यादातर तो जानते हैं, और जो नहीं जानते हैं कि इन्होंने कौन सा सिद्धांत दिया था तो वो जान ले। इन्होंने सामाजिक अधिगम का सिद्धांत दिया था। कौन सा सिद्धांत दिया था? सामाजिक अधिगम का सिद्धांत। तो इसको हम कैसे याद करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, पूछा जाता है एग्जाम्स में। सामाजिक अधिगम के जो सिद्धांत है उसको किसने दिया था? अल्बर्ट बांडुरा ने। तो याद करिए कैसे करेंगे, सांबा तो आपको याद हो गई, शोले फिल्म वाला सांबा। तो सांबा से हम क्या याद करेंगे? सा से सामाजिक अधिगम का सिद्धांत, और यानी साम, सांभा, सा, सा म भा या बा, सांबा, तो साम से हो जाएगा सामाजिक, सामाजिक अधिगम का सिद्धांत, और बा से हो जाएगा बांडुरा। तो सामाजिक अधिगम का सिद्धांत किसने दिया था? अल्बर्ट बांडुरा ने। याद हमने किससे किया? सांबा से याद किया। ठीक है फ्रेंड्स, तो दोस्तों आगे हम अन्य जो मनोवैज्ञानिक हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो कैसा लगा आपको वीडियो? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें दोस्तों। और आप पढ़ते रहिए, अच्छे से मेहनत करते रहिए, बहुत कम समय है एग्जाम्स का। तो इसी के साथ, इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने शब्दों को विराम देता हूँ। Bye friends.